आज हम बनाने जा रहे हैं राजस्थान का स्पेशल dhokla की recipe. ये गेहूं के आटे से बनी होती है और खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। ये आप किसी भी मौसम में बना लीजिए, बहुत ही अच्छी बनती है और खाने में बहुत ही टेस्टी बनती है। इसे ख़ास तौर पर आप बारिश के मौसम में बना सकते हैं और घी के साथ खा सकते हैं। अगर आपके पास या फिर घर में कोई सब्जी नहीं है तो सिर्फ ये गेहूं के आटे और कुछ मसालों से बनके ही तैयार होती है। बहुत ही सॉफ्ट बनके तैयार होती है। तो इन ढोकलों को आप रायते के साथ, कढ़ी के साथ या दाल के साथ भी खा सकते हैं। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है रेखा और आप सबका स्वागत है मेरे चैनल पर। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने दो लहसुन की गांठ को ले लिया है और दो ही हरी मिर्ची ले ली है। आप ज़्यादा ही तीखा पसंद करते हैं तो इसमें ज़्यादा हरी मिर्ची डाल सकते हैं, दो हरी मिर्ची ही काफ़ी होगी। तो सबसे पहले इसे हमाम दस्ते में अच्छे से कूट लेंगे। तो देखिए इसमें लहसुन का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। लहसुन थोड़ा ज़्यादा ही डालना है। तो लहसुन और मिर्ची को हमें अच्छे से कूट लेना है। देखिए अगर आप लहसुन नहीं डालेंगे ना तो ढोकलों का वो टेस्ट मतलब जो आप चाहते हैं वो मिलेगा ही नहीं। तो इन्हें अच्छे से हमने कूट लिया है। तो आटे को हम ऐसे एक बार अच्छे हाथ से मतलब मिक्स कर लेंगे और सारे मसाले डालेंगे। तो सबसे पहले इसमें जाएगा तीन बड़े चम्मच तेल। तेल डालने से हमारे dhokle बहुत ही सॉफ्ट बनके तैयार होंगे। आप यहाँ पर कोई भी oil का यूज़ कर सकते हैं। तो इसके बाद हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच भर के धनिया का पाउडर, थोड़ा सा ज़्यादा भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर धनिया का पाउडर डालने के बाद हम कुछ और मसाले डालेंगे। तो यहाँ पर एक बड़ा चम्मच भर के ही मैं ajwain डाल रही हूँ। देखिए ajwain का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अब यहाँ पर हम दो बड़ा चम्मच भर के लाल मिर्ची का पाउडर डाल रहे हैं। लाल मिर्ची का पाउडर थोड़ा ज़्यादा ही लगता है, एकदम मतलब स्पाइसी टाइप ये होके तैयार होते हैं। डेढ़ चम्मच के लगभग हमने नमक डाल दिया है। तो अब यहाँ पर हम सोडा डालेंगे, मतलब ये खारा वाला सोडा होता है जिससे पापड़ तैयार किए जाते हैं। तो यहाँ पर मैंने आधा बड़ा चम्मच ये सोडा डाल दिया है और इसी के साथ हम आधा चम्मच हल्दी का पाउडर डालेंगे। ये सारे मसाले हमने घर पे तैयार किए हुए हैं, इसलिए हमें थोड़े लिमिट से ही डालने होते हैं क्योंकि इनका कलर बहुत ही अच्छा आता है। इसी के साथ हम एक छोटा चम्मच भर के साबुत वाला जीरा डालेंगे। तो अब हम सारे हरी मिर्ची और जो मतलब लहसुन कूट लिया था वो सारा पेस्ट इसमें डाल देंगे और इसको गर्म पानी से मतलब गूंथना है, ठंडा पानी यूज़ नहीं करना है। तो सारे मसाले को हमने आटे में अच्छे से एक बार मिक्स कर लेना है। देखिए अच्छे से, जिसे क्या है ना वो सोडा होता है वो आटे में अच्छे से मिक्स होना भी ज़रूरी होता है।
तो अब हम आटे में थोड़ा थोड़ा करके हल्का गुनगुना पानी डालेंगे। यहाँ पर हमें एक साथ ही पानी नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके ही डालना है और इसका एक अच्छा सा आटा गूंद के तैयार करेंगे। यहाँ पर हमें ना तो ज़्यादा सख्त आटा गूंदना है, न ही ज़्यादा गीला। जिस तरह से हम जो रोटी बनाते हैं उसका आटा लगाते हैं, इसी तरह का आटा हमें तैयार करना है। ज़्यादा सख्त आटा गूंदेंगे तो dhokle हमारे एकदम सख्त बनेंगे, मतलब सॉफ्ट नहीं बनेंगे। तो ये देख लीजिए मैंने आटा तैयार किया है, अच्छे से मतलब गूंथ के आटा तैयार करना है जिससे कि हमारे dhokle अच्छे से मतलब बन सके सॉफ्ट से। तो ये देखिए अच्छे से गूंथ लिया है। तो अब हम इसमें थोड़ा सा oil डालेंगे और oil लगा के इसे फिर से एक बार ऐसे गूंथ लेंगे।
oil लगाने के बाद इसे हम लगभग एक मिनट के लिए गूँथ लेंगे। तो ये देखिए हमें अच्छे से आटा तैयार कर लिया है। तो अब हम आटे को एक कोई भी थाली या पर कोई भी बर्तन से ढक के पाँच मिनट के लिए रख देंगे। तो ये देखिए रख लिया है। तो अब हमने ढोकलों को पकाने के लिए यहाँ पर इडली वाला स्टैंड ले लिया है। तो इसमें मैं एक लीटर के लगभग पानी डाल रही हूँ। तो ये देखिए थोड़ा पानी ज़्यादा ही लगता है और अब यहाँ पर हम इडली का स्टैंड रख देंगे। तो ये देखिए आटे को रखे हुए में पाँच मिनट हो चुके हैं तो आटा हमारा अच्छे से फूल चुका है। तो अब हम थोड़ा सा आटा लेंगे, जिस तरह से रोटी तैयार करते हैं उसकी लोई लेते हैं, उससे थोड़ा सा ज़्यादा ही लेना है और इस तरह से बीच में होल कर देना है, जिससे कि ढोकले हमारे अच्छे से पक सके। तो इसी तरह से हमें सारे ढोकलों को तैयार करना है। आप चाहे तो इसे मतलब साइज़ थोड़े छोटे भी बना सकते हैं और बड़े भी बना सकते हैं। टाइम थोड़ा ज़्यादा लगेगा और नॉर्मल साइज़ है तो कम टाइम लगेगा। तो ये देखिए हमने सारे ढोकलों को तैयार कर लिया है। तो अब हम नेक्स्ट प्रोसेस करते हैं। तो कुकर को ढक्कन से बंद करेंगे और गैस पे रख देंगे। तो गैस की फ्लेम को हमें मीडियम ही रखना है और इसे आधा घंटा लगभग पका लेना है। ये देखिए आधे घंटा हो चुका है। तो ढोकलों को हम हाथ से ऐसे चेक करेंगे, अगर वो एकदम सॉफ्ट और चिपचिपे नहीं है तो हमारे ढोकले अच्छे से पक चुके हैं। तो आधा घंटा तो इसमें लगेगा ही। तो गैस को हमने ऑफ़ कर लिया है। तो अब हम ढोकलों को प्लेट में निकालेंगे। जितना मतलब खाना है उतना ही निकालिए। दूसरे ढोकलों को हम ढक्कन से बंद करके निकालेंगे। जिस टाइम खाना है गर्मा गर्म खा सकते हैं। तो इसे हम इस तरह से काट के ऊपर थोड़ा सा घी डालेंगे और अच्छे से गरम गरम आप घी के साथ ही खाइए, बहुत ही अच्छा लगता है। तो इसी के साथ हमने दही का रायता तैयार किया है। तो एकदम परफेक्ट रेसिपी है, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ये आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। तो इसी तरह की और रेसिपी के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।